हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learner's Academy में। सो, आज की इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलों के बारे में, यानी कि Lakes Of Uttar Pradesh। पांच क्लासेस को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें से हम लोगों ने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी डिस्कस किए, कंटेंट भी डिस्कस किया, नदियों के बारे में डिस्कस किया, Geographical division पूरा डिस्कस किया है, पर्वतों के बारे में, पहाड़ों के बारे में, और इसी के साथ साथ यूपी की पूरी क्लाइमेट को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कर चुके हैं। तो प्रीवियस क्लासेस अगर आपने नहीं देखी हैं तो उन्हें जल्दी से कवर कर लीजिए। छोटी छोटी सी क्लासेस हैं ताकि ये पूरी सीरीज़ आप कवर कर पाएँ। तो आज की इस क्लास को ध्यान से देखिएगा, इसी से जो क्वेश्चंस पुटअप होंगे वो हमारे नेक्स्ट क्लास में डिस्कस होंगे। सो, हम लोग देखते हैं यहाँ पर, हम पहले मैप में देखेंगे कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलें जो हैं वो कौन से ज़िले में स्थित हैं, ताकि एक मैप भी हमारे दिमाग में सेट होता हुआ चले। यहाँ पर सिर्फ उन्हीं झीलों को दिखाया गया है जो कि आपके एग्ज़ाम्स में पूछी जा सकती हैं और प्रीवियस एग्ज़ाम्स में पूछी भी गई हैं। ठीक है, जैसे मुजफ्फरनगर में शुक्रताल झील है। इसके बाद आप देख सकते हैं रामपुर की गौर झील इंपॉर्टेंट हो जाती है, बरेली की लीलोर झील है। इसके बाद पीलीभीत की फुलहर झील है, यहीं से जो है गोमती नदी का उद्गम होता है। आपको बीच-बीच में अगर कोई भी इम्पॉर्टेंट नदी वहाँ से निकलती है या कुछ भी उसके बारे में इम्पॉर्टेंट है तो वो भी आपको बीच में बताते हुए चलेंगे। जैसे कि जो पीलीभीत की फुलहर झील है, यहाँ से गोमती नदी का उद्गम होता है, ध्यान में रखिएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं जो बड़ा ताल यानी गोखुर झील है, ये कहाँ से निकलती है, शाहजहाँपुर से। इसके बाद करेला झील आप देख सकते हैं, ये निकलती है लखनऊ से। यूपी की राजधानी है लखनऊ और यहाँ से निकलने वाली झील है करेला, करेला झील। थोड़ा नाम भी वैसा है, आपको याद रहेगा। चित्तौरा झील बहराइच से। इसी के साथ साथ अयोध्या से निकलने वाली झील है दरबान झील, अयोध्या में स्थित झील है दरबान झील। और इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट झीलों की, जैसे कि जो राजा का बांध झील है ये सुल्तानपुर की झील है। इसी के साथ साथ बखीरा झील जो है संत कबीर नगर में, और गोरखपुर में रामगढ़ ताल है। इसी के साथ साथ औंधी ताल जो है ये पड़ता है कहाँ पर, वाराणसी में। और बलिया की सुरहा ताल। इसके बाद जो नीचे हम लोग सोनभद्र जिला पढ़ते हैं, यहाँ पर है गोविंद वल्लभ पंत सागर, ये एक प्रकार की कृत्रिम झील है, ये बात भी ध्यान में रखिएगा। इसके बाद प्रतापगढ़ में स्थित एक झील है जिसका नाम है बेती झील। अब हम लोग बात कर लेते हैं इधर रायबरेली की, तो रायबरेली की झील है भरतपुर झील। और मुराय ताल कहाँ पर स्थित है, मुराय ताल आप देख सकते हैं फतेहपुर की झील है। इसी के साथ साथ महोबा की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर बेला सागर झील है और मदन सागर ताल भी पाया जाता है। मोती झील बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कानपुर नगर में, ध्यान में रखिएगा। उन्नाव की है कुंद्रा समुंदर, उन्नाव की कुंद्रा समुंदर है।
ये जो लक्ष्मी ताल है, रानी लक्ष्मीबाई वाला स्थान यानी झांसी, बरुआ सागर और लक्ष्मी ताल दोनों ही झांसी की झीलें हैं। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट में हम लोग देख लेते हैं, जैसे कि अभी एक उन्नाव की पढ़ ही लिया है, इधर आ जाते हैं इस वाले पोर्शन में। यहाँ पर हमें मिलेगी सेखा झील जो कि अलीगढ़ की है। इसी के साथ साथ मथुरा की नोह झील है, मानसी है, गंगा कुंड ताल है और राधा और श्याम झील है। मथुरा से रिलेटेड है यानी भगवान कृष्ण से रिलेटेड, तो राधा और श्याम झील तो याद ही रहेंगी। इसी के साथ साथ मानसी, गंगा कुंड ताल और नोह झील भी ध्यान में रख लीजिएगा। जो आगरा है यहाँ की कीथम झील है जिसे हम सुर सरोवर भी कहते हैं। तो कीथम झील कहाँ से रिलेटेड है? आगरा से रिलेटेड है। कभी क्वेश्चन पूछा जाए तो ध्यान में रखिएगा। तो मैप में हम लोगों ने उन झीलों के बारे में देख लिया जो कि इम्पॉर्टेंट थी। सो, मैप में हम लोगों ने सब कुछ अच्छे से देख लिया। अब यहाँ पर हम लोग इनकी लिस्ट भी देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट झीलों में गौर झील है रामपुर की, बरुआ सागर, लक्ष्मी ताल, लक्ष्मी हम लोगों ने कैसे याद किया था, लक्ष्मी बाई के नाम से, यानी झांसी की ये एक झील है। और इसके बाद मदन सागर ताल और बेला सागर महोबा की, सुरहा ताल बलिया की झील है, कीथम या सुर सरोवर आगरा की, कुंद्रा समुंदर कहाँ पे था, उन्नाव। इसके बाद बड़ा ताल गोखुर शाहजहाँपुर में देखा था। इसी के साथ साथ टांदादरी है जिसे दरारगर्त कहते हैं, मिर्जापुर की है। करेला झील लखनऊ, जो राजधानी है हमारी उत्तर प्रदेश की लखनऊ, वहाँ पर पाई जाती है करेला झील। बेंती झील कहाँ पर थी? प्रतापगढ़ में। राजा का बांध सुल्तानपुर में। भरतपुर झील जो है रायबरेली में। औंधी ताल वाराणसी में। इसके बाद जो बखीरा झील है वो संत कबीर नगर ज़िले में पड़ती है। नोह झील, मानसी झील, गंगा कुंड ताल, राधा और श्याम झील, राधा श्याम से रिलेटेड है तो मथुरा में। रामगढ़ ताल गोरखपुर में। फुलहर झील जहाँ से गोमती नदी का उद्गम होता है ये पड़ती है पीलीभीत में। इसके बाद मोती झील कानपुर नगर इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद चित्तौरा झील कहाँ की है? बहराइच की। सेखा झील अलीगढ़ की। मुराय ताल फतेहपुर की। शुक्रताल मुजफ्फरनगर। दरबान झील अयोध्या की। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट झीलों की लिस्ट है जिसे आपको याद रखना ज़रूरी है। इसके अलावा जो हम लोगों ने मैप में देखा उसे भी ध्यान में रखिएगा। मैप को दो चार बार देखेंगे तो सभी के नाम सेट हो जाएंगे आपके दिमाग में और साथ ही साथ आपको डिस्ट्रिक्ट्स का आइडिया लग जाएगा कि कहाँ पर कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, ताकि अगर बॉर्डर से भी कोई क्वेश्चन बने तो हम आसानी से कर ले जाएँ। तो इसी के साथ हमारी आज की क्लास यहाँ पर एंड होती है। इसके बाद हम इस कंटेंट से रिलेटेड पूरा क्वेश्चन डिस्कस भी करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए इस सीरीज़ में और पूरी प्लेलिस्ट को कवर करिएगा। अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी हैं तो उन्हें भी कवर करिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलिए ताकि जो आगे आने वाली क्लासेस हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। यूपी की सभी परीक्षाओं के लिए ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी, तो बने रहे हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you.